हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों भारतीय रेल की तरफ से। इंडियन रेलवेज में दोस्तों रिक्रूटमेंट है। 374 वैकेंसीज के लिए आवेदन मांगे गए हैं। ऑल ओवर इंडिया से आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया की किसी भी स्टेट से आते हैं, किसी भी सिटी से आते हैं, अगर आपने टेंथ करी हुई है, ट्वेल्थ करी हुई है या आपने आईटीआई कर रखी है तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, आवेदन कर सकते हैं 374 वैकेंसीज के लिए। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे किसी तरह का एग्जाम नहीं होने वाला है, किसी तरह का इंटरव्यू नहीं होने वाला, मेरिट बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। बिल्कुल अगर आप एलिजिबल होते हैं तो इस रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई करिएगा। Apprenticeship की दोस्तों ये रिक्रूटमेंट है, यानी कि सीखने के साथ साथ आपको स्टाइपेंड भी जो है वो भारतीय रेल की तरफ से दिया जाएगा। और अगर आप Apprenticeship करते हैं भारतीय रेलवे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, नए नए लिंक्स बनेंगे। एक साल का ये होता है, इसके दौरान आपको सीखने के साथ साथ स्टाइपेंड उनकी तरफ से दिया जाता है। और हो सकता है आने वाले टाइम में जो है अगर रेलवे की तरफ से कोई रिक्रूटमेंट निकलती है तो आपको उसमें जो है वो काम करने का मौका मिल जाए। तो लोकेशन आपकी वाराणसी जो है उत्तर प्रदेश में रहेगी और आप ज़रूर इसके लिए आवेदन कीजिएगा। अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो स्टाइपेंड भी ज़रूर मिलेगा। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन कर सकता है, सभी चीज़ों के बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखेगा ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। तो उसके लिए दोस्तों हमें चलना होगा नोटिफिकेशन की तरफ। तो नोटिफिकेशन में दोस्तों जो है सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो 15 तारीख से आवेदन शुरू हो चुके हैं। 15 फरवरी 2021 तक जो है आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। टाइटल के ऊपर क्लिक करेंगे, चाहे आप अपने फ़ोन से देख रहे हैं या पीसी से देख रहे हैं, टाइटल के ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन खुल जाता है। वहाँ पे आप जो है वो पहले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप सीधा हमारी वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पे आपको सारी डिटेल लिखी मिलेगी और साथ ही हमारे लिंक भी जो है आपको मिल जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों 300 वैकेंसीज है आईटीआई वालों के लिए और 74 वैकेंसीज है नॉन आईटीआई यानी कि टेंथ वालों के लिए। तो आपको जो है वो सिमिलर ट्रेड में अप्लाई करना है, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा अगर आपने टेंथ करी हुई है तो आपको नॉन आईटीआई सीट्स के लिए आवेदन करना है और अगर आपने आईटीआई कर रखी है तो आपको आईटीआई सीट्स के लिए जो है आवेदन करना है। बाकी ट्रेड्स की बात करें, fitter, carpenter, painter, machinist, welder, electrician, ये लोग आवेदन कर सकते हैं। 300 वैकेंसीज जो है वो आईटीआई वालों के लिए है और नॉन आईटीआई वालों के लिए यानी कि टेंथ वालों के लिए 74 वैकेंसीज है जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। डिटेल में बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तो टेंथ अगर आपने कर रखी है, साथ में 50% मार्क्स है तो ही आप इन दोनों रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आपने आईटीआई कर रखी है, आईटीआई सिर्फ पास मांगा है, लेकिन साथ में आपके टेंथ के साथ 50% मार्क्स होने चाहिए। बाकी नॉन आईटीआई के लिए तो टेंथ के साथ 50% मार्क्स हैं तो बिना आईटीआई के आप बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। अपेयरिंग कैंडिडेट अभी आवेदन नहीं कर सकते हैं। बाकी अगर दोस्तों आप अपने कैरियर की शुरुआत कर रहे हैं, अगर आपने अभी टेंथ करी है, ट्वेल्थ करी है, अभी आपने जो है अपना कैरियर बनाना शुरू करना है तो Apprenticeship जो है वो बढ़िया मौका हो सकता है आपके लिए, ज़रूर आवेदन कीजिएगा। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो यहाँ पे जो है आपको काम करने का मौका मिलेगा रेलवेज़ के ही जो है वो वाराणसी वाले ये यूनिट में जो कि है बनारस लोकोमोटिव वर्क वाला। उसके अलावा दोस्तों अगर आगे बढ़ें तो यहाँ पे दोस्तों जो है वो 22 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है अगर आप नॉन आईटीआई के लिए आवेदन करते हैं। बाकी आईटीआई के लिए यहाँ पे जो है वो 24 साल मैक्सिमम एज का क्राइटेरिया रखा गया है। उसके अलावा दोस्तों बात करें सिलेक्शन की, तो सिलेक्शन आपका किसी तरह का एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है। आपने कितने मार्क्स अपने मैट्रिकुलेशन एग्जामिनेशन में ऑब्टेन करेंगे उसी के अकॉर्डिंग मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर उनको दो कैंडिडेट मिल जाते हैं जिनके सेम मार्क्स होते हैं तो जिसकी एज थोड़ी ज़्यादा होगी उसको मौका दिया जाएगा। उसके अलावा दोस्तों स्टाइपेंड जो है वो रेलवे बोर्ड इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग जो है वो दिया जाएगा। ये अभी जो है उन्होंने क्लियरली नहीं बताया कि कितना मिलेगा, लेकिन अगर मिलता भी है तो सात आठ दस हज़ार के आसपास ही जो है वो मिलेगा। एप्लीकेशन फ़ीस दोस्तों रखी गई है सौ रुपये की। बाकी S C S T physically handicap लोगों और वुमेन कैंडिडेट चाहे किसी भी कैटेगरी से आते हैं उनको फीस देने की ज़रूरत नहीं है और फीस जो पे करनी है वो ऑनलाइन मोड से पे करनी है। लास्ट डेट पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है वो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे दो लिंक्स उन्होंने बताए हैं। कई बार एक लिंक काम नहीं करता तो आप दूसरे लिंक पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आपको कहीं और जाके ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर किसी वजह से कोई लिंक काम नहीं करता है तो आप उनकी वेबसाइट पर ये लिंक्स जो है वो चेक कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों और कुछ ज़्यादा खास यहाँ पे लिखा नहीं गया है, यही जो है वो लिखा गया है कि नोटिफिकेशन में। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सारी चीज़ें मैंने आपको जो है वो बता दी हैं। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई आपके क्वेश्चन हैं, आप कुछ पूछना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ज़्यादा Job Update के लिए आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।